नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त प्रदीप। आप सभी को हमारे यूट्यूब फैमिली प्रदीप गुरु में स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग बात करेंगे मार्च में जो भी एग्जाम होने वाले हैं ट्रिपल सी की, इसके बारे में हम लोग बात करेंगे। तो इससे हमको ये हेल्पफुल होगा जो पंद्रह मोस्ट क्वेश्चन जो मैं कराने जा रहा हूँ, ये प्रीवियस ईयर में आए हुए क्वेश्चन है और आपको न्यू भी क्वेश्चन इसको मिलेंगे। तो इससे आपको आइडिया मिल जाएगा किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं और आपका ये प्रीवियस और इससे आपका रिवाइज भी हो जाएगा। अगर दोस्तों अगर कोई भी डाउट रहेगा आपको इस क्वेश्चन में तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करिएगा, जिसका सोल्यूशन मैं अगले वीडियो में देने का प्रयास करूंगा। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो के लेक्चर में। सबसे पहला क्वेश्चन है, पैराग्राफ को आरंभ करने के लिए किस बटन को दबाना चाहिए? इसका सही आंसर ऑप्शन डी, इंटर की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अलाइनमेंट बटन को टूल बार पर उपलब्ध है। इसका सही ऑप्शन है स्टेटस बार, ऑप्शन ए सही है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वर्ड 2013 में लाइन ब्रेक करने के लिए प्रयुक्त शॉर्टकट की है। इसका सही option A shift plus enter, जिससे कि हमारा लाइन ब्रेक होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, डिफ़ॉल्ट स्थिति में वर्ड एप्लीकेशन आपके टेक्स्ट को फॉर्मेट करता है, इसमें कौन सा फॉन्ट आपका, इसमें देखिए option B Times New Roman जो भी कि इसका साइज होता है ट्वेल्व होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, I P V four पते की लंबाई क्या होगी? इसका सही ऑप्शन है option D thirty two bit का होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एम एस एन एक वेब सर्विस है जिसे सबसे पहले किसके द्वारा प्रदान किया गया था? इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन सी माइक्रोसॉफ्ट। अगला क्वेश्चन देखते हैं, आउटलुक एक्सप्रेस क्या है? ब्राउज़र है, सर्च इंजन है, एडिटर है या ईमेल क्लाइंट है? इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन डी ईमेल क्लाइंट। अगला क्वेश्चन देखते हैं, विंडोज कंट्रोल पैनल से क्या नहीं किया जा सकता है? इसमें है ऑप्शन ए रनिंग एप्लीकेशन। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पी ओ एस का अर्थ क्या है? Point of service, permanent server, partition of server, point of sale. इसका ऑप्शन डी सही है, पॉइंट ऑफ सेल। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कैल्क स्प्रेडशीट में जब कोई नंबर टाइप करते हैं तो सेल का अलाइनमेंट क्या रहता है? मीन्स कि अगर आपका टेबल रहता है इस तरह के, तो इसमें अगर हम नंबर टाइप करते हैं तो किस साइड में रहता है, तो आपको ये मालूम होगा। तो अगर नंबर टाइप करते होंगे तो ये राइट साइड में रहता है, ऑप्शन बी इसका ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एक समय में ईमेल की अधिकतम संख्या की को मिटा सकते हैं। ऑप्शन ए, इसको मल्टीपल में हम लोग मिटा सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, इंटरनेट के द्वारा कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल प्रयोग होता है। इसका ऑप्शन ए एच टी पी, जिसका फुल फॉर्म है हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल। अगला क्वेश्चन देखते हैं, यू आर आई का पूरा नाम क्या है? इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन है यूनिफॉर्म रिसोर्स आइडेंटिफायर। अगला क्वेश्चन देखते हैं, यू एस एस डी का उपयोग करने के लिए यूजर को क्या दयाल डायल सॉरी डायल करना पड़ता है? इसका ऑप्शन बी सही है, आप लोग देख सकते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा तो चैनल को सब्सक्राइब लाइक जरूर करिएगा ताकि मैं इंटरेस्टिंग ट्रिपल सी के लिए आपके बेहतर क्वेश्चन लाता रहूं। धन्यवाद दोस्तों, आज का वीडियो बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।